Hey guys, welcome back to my channel. Last time जब हम लोग गुरुद्वारे गए थे, वहाँ लंगर में बनी थी kali dal, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी। मतलब क्या बताऊँ, बट मैंने जो है ना वही बनाई है। उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं, बट ठीक ठाक बन गई है। आप ज़रूर बताना आपको recipe कैसी लगी है। तो ये जो kali dal है मैंने रात में भिगो लिया था। kali dal यानी कि उड़द की होल दाल। तो यहाँ पर ना इसे घिस कर एक बार अच्छे से पानी चेंज कर लेंगे और अब इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे कुकर में, जिसके अंदर हम इसे पकाएंगे। अच्छी तरह से सॉफ्ट करना है तो तीन चार विसल लगाएंगे और एकदम अच्छे से सॉफ्ट करेंगे, जिससे कि जो है ना आ, हमारी दाल बहुत ही ज़्यादा मतलब सिल्की बनेगी। और जब तक ये पकता है हम हमारे दाल के तड़के का प्रिपरेशन करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है प्याज, साथ ही यहाँ पर अदरक लिया है मैंने एक इंच के करीब, थोड़े से लहसुन की पंखुड़ियाँ ली है पाँच छः के करीब, हरी मिर्च ली है। तो यहाँ पर मैं लाल मिर्च भी यूज़ करने वाली हूँ, इसलिए सिर्फ एक हरी मिर्च ली है। और इसे अब ट्रांसफ़र करेंगे हम मिक्सी के पॉट में, इसका पेस्ट बनाना है। तो यहाँ पर मैंने ग्राइंड कर कर इसका पेस्ट बना लिया है। और अब लेंगे हम कढ़ाई, जिसमें तड़का देना है, जिसमें मैंने डाला है दो टेबलस्पून के करीब तेल। तेल अच्छे से गर्म करना है, फिर इसमें हम डालेंगे जीरा। तो अराउंड वन टीस्पून मैंने जीरा यूज़ किया है, साथ ही दो तेज़ पत्ते डाले हैं। और अब जो हमने प्याज वाला पेस्ट बनाया था वो डालना है और इसे अच्छी तरह से भूनना है, जिससे कि अदरक, लहसुन और प्याज का जो कच्चापन है ना बिल्कुल हट जाए। तो एकदम अच्छे से फ्राई करेंगे। एक कंटिन्यू चलाने की ज़रूरत नहीं है, पर बीच बीच में चला एक दो तीन बार चलाना है। और आप देख सकते हो कैसे तेल छूटने लगा है। तब मैं डाल रही हूँ इसमें धनिया पाउडर, हल्दी, जीरा पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। इन सब मसालों को भी लो फ्लेम पर हमने भूनना है, जिससे कि मसालों का टेस्ट तेल में एकदम अच्छे से निकल कर आए। और अब इसके बाद में हम डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को मैंने मिक्सी के पॉट में ग्राइंड कर लिया था, इसका पेस्ट बना लिया था। चार पांच टमाटर यूज़ किए हैं मैंने, जिसका पेस्ट बना लिया था। अब medium flame, medium to high पे आप रख सकते हो टमाटर का पानी सुखाने के लिए, जिससे कि इसका कच्चापन हट जाएगा। तो ये जो है ना पाँच मिनट के अंदर एकदम अच्छे से ड्राई हो जाएगा। तो आप देख सकते हो किस तरह से टमाटर का पानी सूख चुका है। अब हम डालेंगे बॉईल की हुई दाल। तो दाल जो है ना बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है, एकदम अच्छे से मैश हो रही है। तो अब दाल डाल देंगे हम हमारे तड़के में। एक सुपर tasty dal है ये, एक बार ट्राई करना, हेल्दी तो है ही और बहुत अमेजिंग लगती है। मुझे लंगर वाली ये दाल तो बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब मेरा पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं। तो यहाँ पर पानी डाल देंगे हम जितना रिक्वायर्ड है वो हिसाब से। तो ये वाली दाल जो है ना थोड़ी सी गाढ़ी होती है, मतलब एकदम पतली रनिंग उस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी नहीं होती है। तो यहाँ पर पानी एडजस्ट कर लेना है और इसे अब अच्छे से हम बॉईल करेंगे। तो इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से।
तो मैंने वन एंड हाफ़ टी स्पून के करीब डाला है। साथ ही आधा छोटा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस आधा छोटा चम्मच। इन्हें अच्छे तरह से मिक्स करना है। मुझे लग रहा है और थोड़ा सा मैं हल, आधा ग्लास के करीब पानी इसमें डाल दूँ, क्योंकि जब बॉईल होगा तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर आधा ग्लास मैं पानी यूज़ कर रही हूँ और इसे मिक्स कर लेंगे। और अब ढककर 10 मिनट के लिए पकाएँगे। तो पाँच मिनट के बाद में एक बार हम इसे चलाएँगे, जिसके अंदर हम इसे थोड़ा सा जो मधानी होती है इसे थोड़ा सा घोटेंगे भी। तो आप यहाँ पर विस्कर का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये जो मधानी है इस तरह से घोटने से जो है ना, उसमें बहुत ही एक सिल्की वाला टेक्सचर आएगा हमारी दाल में। और जो जैसे दाल के ऊपर वाला निकलेगा ना, तो बहुत ही अच्छी सी दाल बनेगी। मतलब पानी और दाल अलग अलग नहीं होकर एक जैसे होगा। तो अब वापस से ढककर पाँच मिनट के लिए पकाना है। तो आप देख सकते हो कैसे दाल में मतलब पानी में एक थिकनेस आ गया है, क्योंकि हमने उसे घोटा था और वापस से पाँच मिनट के लिए बॉईल किया था। तो जो तेज़ पत्ता है वो हटा लेना है और अब आप गैस की फ्लेम बंद कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कटा हुआ धनिया पत्ता, साथ ही एक चम्मच घी, जिसके बिना ये दाल अधूरी है। तो recipe पसंद आ रही है तो लाइक करना, ट्राई करना। मिलते हैं नई recipe के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।